सभी को नमस्कार, मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है blood circulation system. Blood circulation system, सीधा टॉपिक पे आते हैं। जब हम बात करेंगे ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम की तो उसमें कौन-कौन से ऐसा पैरामीटर्स हैं जिस पर हमें बात करनी है, तो उसमें कवर हो जाएगा ब्लड, हमारे शरीर में किस तरीके से ब्लड सर्कुलेट काम करता है, कैसी साइकिल चलती है, तो वो भी इसमें कवर हो जाएगी। और हमारे शरीर के जितने भी सिस्टम्स हैं जिसकी वजह से हमारा शरीर वर्क कर रहा है, काम कर रहा है, वो भी इसके अंदर हमें समझ आ जाएगा। तो चैप्टर है या टॉपिक है वो है blood circulation system. Blood circulation system को हम रक्त परिसंचरण तंत्र कहते हैं। इट इज कॉल्ड रक्त परिसंचरण तंत्र। परिसंचरण, परिसंचरण, परि इज इक्वल टू परिक्रमा, संचरण का मतलब चलना, मतलब परिक्रमा भी कर रहा है और चल भी रहा है। तो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम से संबंधित प्रश्न कैसे आते हैं उनको मद्देनजर रखते हुए हम इस चीज पर चर्चा करने वाले हैं। तो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, जिसमें ब्लड का अर्थ हो गया रुधिर, रक्त, खून, है ना, इसको आप रक्त कह सकते हैं, और सिस्टम जिसको हम बोलते हैं तंत्र। तो हमारे शरीर के अंदर पाए जाने वाले बहुत सारे सिस्टम्स जो हमारे शरीर को सुचारू रूप से काम करने के लायक बनाते हैं, किसी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को इस लायक बनाते हैं कि उसका जीवन सुचारू रूप से चलता रहे, उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम। एक बार इस चीज को थोड़ा थॉट प्रोसेस में लेकर आइए, इसको रिलेट करिए, फोकस करिए इस चीज पर कि आपके शरीर के बहुत सारे सिस्टम्स जैसे कि digestion system, nervous system, skeletal system, reproductive system, immune system, endocrine exocrine system, excretion system, respiration system, ये हमारे शरीर के अंदर के जितने भी सिस्टम्स हैं वो सारे सिस्टम को, वो सारे सिस्टम को असेंशियल चीजों की सप्लाई करने का काम ये सिस्टम करता है।
ये सिस्टम करता है ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम। मैं यहां से पहला डिस्कस करना क्यों शुरू करता हूं, क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर जब ये सिस्टम काम करता है, मतलब जब आपके शरीर के अंदर ब्लड सर्कुलेट होता है तो बाकी सारे सिस्टम सुचारू रूप से काम करेंगे। दिमाग तक अगर रक्त का प्रवाह धीमा हो जाए तो प्रभाव कुछ और होंगे, बढ़ जाए तो प्रभाव कुछ और होंगे। ब्लड की गति अगर हमारे अलग-अलग ऑर्गन सिस्टम्स को ठीक से ना हो तो भी प्रॉब्लम आएगी, समस्याएं होंगी। और हमारे जीवन की शुरुआत में, मतलब जिस समय हम अपनी माता की गर्भ में थे उस समय से जो सबसे पहला सिस्टम हमारी बॉडी में काम करना शुरू हुआ वो भी यही सिस्टम है जिसको हम कहते हैं ब्लड सर्कुलेटरी या blood circulation system. We can say blood circulation system. इसको एक और नाम से जाना जाता है, this is called cardiovascular system. Cardiovascular system, cardiovascular system. हमारे शरीर के अंदर रक्त के चलने से संबंधित प्रश्नों को जो एग्जाम में पूछा जाता है उसका लेबल सीपीओ, सीजीएल, एमटीएस, सीएचएसएल में अलग-अलग होता है। लेकिन अगर ये चैप्टर को आप ध्यान से पढ़कर, ध्यान से समझकर इस चीज को अपने जहन में बिठाएं तो आपके लिए सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जहां पर ये चैप्टर में प्रश्न आएंगे आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा उस चीज को समझना। तो आइए सीधे चलते हैं ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम पर। पहले इसके वो पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं जहां से exam point to point questions पूछ सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी डिस्कवरी की। डिस्कवरी का मतलब होता है खोज करना। इन्वेंशन का मतलब होता है किसी ऐसी चीज को बनाना जो सिंथेसाइज की गई है नेचर से, लेकिन वो एक नया प्रोडक्ट है, उसको हम कहते हैं इन्वेंशन। बल्ब की खोज, तो बल्ब प्रकृति का हिस्सा नहीं है, कैमरा प्रकृति का हिस्सा नहीं है, माइक्रोफोन प्रकृति का हिस्सा नहीं है, लेकिन प्रकृति के प्रोडक्ट से ही सिंथेसाइज किया गया है। हमारे जीवन में हमने जो कुछ भी अचीवमेंट्स किए हैं उसको संश्लेषित किया है, उसे एब्स्ट्रैक्ट किया है, उसे प्राप्त किया है हमने प्रकृति से, और अपने हिसाब से हमने अपने काम के हिसाब से हमने उसको अपने तरीकों से चेंज कर लिया, ढाल लिया, सिंथेसाइज कर लिया।
तो जब हम बात करते हैं खोज की तो यहां पर बात आ रही है डिस्कवरी की, मतलब जो चीज पहले से मौजूद है आज हमें वो मिल गई तो हमने कह दिया खोज कर ली हमने उसकी, किसी वैज्ञानिक ने उसकी खोज कर ली। ऑक्सीजन पहले से उपस्थित है, बोल दिया प्रिस्टले ने इसकी खोज की। प्रिस्टले से पहले ऑक्सीजन तो थी, लेकिन एग्जिस्टेंस तो था उसका, लेकिन उसके बारे में हमारे पास नॉलेज नहीं थी, उसके बारे में हमारे पास जानकारियां नहीं थी। समझ पा रहे हैं जो मैं कहना चाहता हूं? तो ये क्या कह रहा है कि भाई कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की खोज किसने की, तो हो सकता है पहले भी किसी ने इसके बारे में जान लिया हो, लेकिन according to the NCERT blood circulation system की खोज करने वाले व्यक्ति का नाम है विलियम हार्वे। क्या नाम है? विलियम हार्वे। समझ आ रहा है? और ये कब किया? 1627 में, मतलब सत्रहवीं सदी, सेवनटीन्थ सेंचुरी। अब कौन सी चल रही है? 21वीं सदी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है क्या इससे पहले पत, हमारे शरीर, हम किसी को पता ही नहीं था कि शरीर में खून चलता है? पता होगा, लेकिन हमारा प्रश्न जो पूछे जाते हैं, जो हमारा बेस बनाता है, वो एक ग्रंथ नहीं है, वो कोई वैदिक किताबें नहीं है, वो सिलेबस का हिस्सा है, एनसीईआरटी का हिस्सा है। और उसमें जो चीज डिनोट की गई है, उसमें जो चीज मेंशन की गई है, उसमें जो चीज लिखाई गई है, वही चीज हमारे क्वेश्चंस का आंसर बनेगी। हो सकता है किसी ऋषि ने, किसी महर्षि ने, किसी और शिक्षाविद ने इसके बारे में जानकारी ली हो, लेकिन उस कंडीशन को अगर हम समझे तो सेवनटीन्थ सेंचुरी में विलियम हार्वे के द्वारा इसकी खोज की गई थी अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। ठीक है, अब इन्होंने क्या बोला, ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम को चलाए रखने के लिए तीन पार्ट्स महत्वपूर्ण हैं। तीन पार्ट्स कौन कौन से? हमारे शरीर के तीन पार्ट्स हैं, हमारा हृदय, हमारा रुधिर, और रुधिर जिसमें चलता है जिसे कहते हैं वेसल्स, वाहिनियां। तो रुधिर किसमें चलेगा? वेसल्स में। भाई खून को चलने के लिए जो रास्ता है वो वाहिनियां हैं। चला कौन रहा है, उसको पंप कौन कर रहा है? हमारा हृदय पंप करता है।
ब्लड क्या है? ब्लड हमारे शरीर में रक्त जो है वो एक टिश्यू की तरह से काम करता है। टिश्यू, पहले कोशिका है, कोशिका से ऊपर आते हैं टिश्यूज। कोशिका से, कोशिका के मिलने से कोशिका के समूह को टिश्यू कहते हैं, तंतु या ऊतक। हमारा शरीर ट्रिलियंस ऑफ कोशिकाओं से बना है, असंख्य कोशिकाओं से बना है, लेकिन उनके टाइप्स हैं दो सौ, टू हंड्रेड टाइप्स। इनके प्रकार हैं दो सौ, जिसमें सबसे ज्यादा सेल्स इन्वॉल्व हैं हमारे ब्लड को बनाने के लिए, हमारे ब्लड को बनाने के लिए। तो यहां पर अगला क्या है? वेसल्स। वेसल्स का मतलब है वाहिनियां, वाहिनियां जिसमें रक्त चलेगा। चलाएगा कौन? हार्ट। चलेगा क्या? ब्लड। किसमें चलेगा? वेसल्स में। किसने कहा? इसी को तो कहते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। ये किसने कहा? ये कहा विलियम हार्वे ने। उन्होंने एक और चीज कही कि रक्त जो हमारे शरीर में चलता है वो दोहरा रक्त परिसंचरण है। कैसा है? डबल है, डबल ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, दोहरा रक्त परिसंचरण। हृदय में अगर संरचना के अनुसार देखें, हृदय की स्ट्रक्चर के हिसाब से देखें तो हमारा हृदय का स्ट्रक्चर ऐसा है कि उसमें दो बार रक्त प्रवेश करता है और दो ही बार रक्त निकलता है। एंट्रेंस और एग्जिट, मतलब दोनों तरफा से। अब ये कैसा है इसके स्ट्रक्चर से समझेंगे। और दूसरा, ये एक क्लोज सर्किट है। सर्किट का मतलब होता है परिपथ। It is close circuit. कैसा है? क्लोज सर्किट, बंद परिपथ, बंद परिपथ। तो विलियम हार्वे ने कहा कि मनुष्य के शरीर के अंदर जो रक्त परिसंचरण पाया जाता है वो दोहरा रक्त परिसंचरण है। इसी के साथ स्टडी कर सकते हैं हम अलग-अलग ऑर्गेनिज्म की, अलग-अलग जीवों की, अलग-अलग जंतुओं की।
हमारे शरीर में जैसा हृदय पाया जाता है, क्या सारे एनिमल्स में ऐसा ही होगा? क्या जैसा परिसंचरण हमारे शरीर में है क्या सारे ऑर्गेनिज्म में ऐसा ही होगा? क्या जिस तरीके से हमारा हृदय काम करता है क्या सबका करता होगा? ये कुछ प्रश्न हैं जो तत्कालीन हैं, लेकिन हमें फोकस किस पे रखना है? एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्न पर। एक चीज को ध्यान में रखिएगा हमेशा, टारगेट क्या है? रेलवे है, एनडीए है, सीडीएस है, सीपीओ है, सीएचएसएल है, सीजीएल है, एमटीएस है, डिफेंस है, पुलिस है, क्या है? उसके अकॉर्डिंग प्रश्न पूछे जाएंगे और उसका आंसर आपको समझना पड़ेगा। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम या ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, रक्त परिसंचरण तंत्र में हम बात कर रहे हैं, ये दोहरा रक्त परिसंचरण है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके पार्ट्स की, मतलब इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। तो आइए सीधा जुड़ते हैं एक स्लाइड से, जिसमें हम सर्कुलेशन सिस्टम पर बात करेंगे। ह्यूमन सर्कुलेशन सिस्टम का मतलब क्या है? मनुष्य का, मनुष्य का। तो मनुष्य का परिसंचरण तंत्र अलग कैसे है? मनुष्य का परिसंचरण तंत्र बाकी ऑर्गेनिज्म से अलग कैसे है? तो देखेंगे कि कैसे काम करता है, मनुष्य के हृदय की संरचना कैसी है, ये सब इसी के अंदर समझ में आएगा सर्कुलेटरी सिस्टम में। समझ आ रहा है? यस, देखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं हार्ट की। सबसे पहले हम बात करते हैं हार्ट की। तो हार्ट का स्ट्रक्चर देखकर हम इसको समझ सकते हैं। पहली चीज यहां समझेंगे, इस डायग्राम में दो कंडीशंस दिखाई गई हैं। एक में आप देख रहे हैं हृदय फैला हुआ है और दूसरी कंडीशन है जिसको बोलते हैं हार्ट दबी हुई स्थिति में है। एक में हार्ट फैली हुई स्थिति में है और दूसरे में हार्ट दबी हुई स्थिति में है। और यहां पर दिखा रखे हैं उसके दो कंडीशन। एक है जिसको बोलते हैं डायस्टोल। डायस्टोल का मतलब हुआ क्या होता है? विरलन। विरलन डायस्टोल मतलब जिस समय इसमें खून एंटर करेगा, जिस समय ब्लड एंटर करेगा हमारे हार्ट में, उस समय की स्थिति को क्या कहेंगे? उस समय की स्थिति को कहा जाएगा डायस्टोल। एक डायग्राम से पहले क्लियर करते हैं। द वन इज डायस्टोल, विरलन। तो ब्लड एंटर कर रहा है, तो देखो ब्लड एंटर कर रहा है राइट साइड में भी और लेफ्ट साइड में भी, यहां भी एंटर कर रहा है और यहां भी एंटर कर रहा है।
अब ये जो आपको ब्लू और रेड कलर का डायग्नोट दिखा रखा है या रेड कलर और ब्लू कलर से दिखा रखा है, ये सिर्फ समझाने के लिए दिखा रखा है। कभी ये मत सोचिएगा कि खून का रंग बदल जाएगा, ऐसा नहीं होता, सिर्फ समझाया गया है, है ना। तो यहां पर अच्छा एक चीज और दिमाग में रखिएगा, छोटी क्लासेस में प्योर इंप्योर ब्लड का कॉन्सेप्ट आता था। जब हम शुरुआती क्लास में थे तब हम प्योर इंप्योर ब्लड की बात करते थे। यहां प्योर और इंप्योर ब्लड की बात नहीं हो रही है। प्योर ब्लड कुछ नहीं है, इंप्योर ब्लड कुछ नहीं है, according to blood circulation system. वैसे तो हो सकता है लेकिन इसके अनुसार नहीं है। इसमें ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ऑक्सीजन वाला और बिना ऑक्सीजन वाला। पहले समझते हैं राइट साइड और लेफ्ट साइड पोर्शन कौन से हैं। तो देखिएगा, जैसे मैं आपके समक्ष खड़ा हूं, ये मेरा राइट हैंड है, तो ये right side of the heart है। राइट हार्ट को बीच में से सेपरेट किया गया, ठीक है, ये बीच में से सेपरेट किया गया, ये पट्टी लगी है इसके बीच में एक, इसको बोला जाता है सेप्टम। इसको, ये जो बीच में पट्टी लगा दी है, इसको बोला जाता है सेप्टम। सेप्टम का मतलब होता है इसको अलग करने वाला, मतलब राइट साइड वाला ब्लड का पार्ट लेफ्ट वाले के साथ मिक्स ना हो जाए, लेफ्ट वाले साइड का जो ब्लड है वो राइट में मिक्स ना हो जाए और राइट वाला लेफ्ट के साथ मिक्स ना हो जाए। तो बीच में एक पट्टी लगी है जिसको बोलते हैं सेप्टम। अगर ये बीच में से, अगर ये बीच में से खुल जाए तो इसको बोलते हैं सेप्टम डिफेक्ट। सेप्टम डिफेक्ट, दिल में छेद की समस्या, ठीक है। उसमें क्या होगा, उसमें किसी व्यक्ति की परफॉर्मेंस गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड का मिश्रण बन जाएगा ऑक्सीजन वाले ब्लड के साथ, ठीक। अब यहां पर देखो, यहां से ब्लड एंटर कर रहा है और वो यहां तक आता है, तो ये दिल फैल गया, तो इसको क्या बोल दिया, डायस्टोल। हार्ट की आवाज कैसी आई, dub. Sound of the heart is dub, ठीक है। इसके अंदर आया, सेम समय पर इस तरफ से भी आया, मतलब लेफ्ट पोर्शन, इसी साइड को देखिएगा, लेफ्ट तरफ से भी ब्लड एंटर करा और राइट साइड से भी ब्लड उसी समय एंटर किया। साउंड क्या क्रिएट हुई, डब। जैसे ही ब्लड हार्ट में एंटर किया, आपकी बॉडी में ब्लड का प्रेशर कम हो गया। भाई नसों का खून किसमें आ गया, हार्ट में। हार्ट खुला तो नसों में प्रेशर डाउन हो गया।
समझ आया? और जिस समय ये दबा उसको बोला गया systole. It is called pumping. इसको बोलते हैं फिलिंग। ये फिल हो रहा है, इसको कहते हैं पंपिंग। नीचे से निलय दब गए, निलय नीचे क्या है? वेंट्रिकल। नीचे क्या है? वेंट्रिकल। ऊपर क्या है? एट्रियम। ये वाले जो हिस्से हैं ना, ये ये एट्रियम है, ये एट्रियम है, ये वाला हिस्सा ये एट्रियम है। और ये नीचे क्या है? ये वेंट्रिकल है, ये पूरे वेंट्रिकल हैं यहां तक, they are the ventricles. समझ आया या नहीं? तो ये क्या है? नीचे की तरफ क्या है? वेंट्रिकल। ऊपर क्या है? एट्रियम। तो जैसे ही पंप हुआ, जैसे ही पंप हुआ, मतलब जिस समय हमारा दिल दबा, तो दबने के साथ ही आवाज आई लब लब। तो जिस समय दिल दबता है आवाज आती है लब, और जब ये खुलता है तो आवाज आती है dub. That's called lub dub, lub dub, lub dub. और जब ये दबेगा तो नसों पे प्रेशर बढ़ जाएगा, हमारी वेसल्स में प्रेशर बढ़ जाएगा। जिस समय ये दबेगा तो नसों में प्रेशर बढ़ जाएगा, और जिस समय ये खुलेगा तो प्रेशर डाउन हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं बीपी, ब्लड प्रेशर। जिस समय ये दबेगा तो नसों में प्रेशर बढ़ेगा, और जिस समय ये खुलेगा तो प्रेशर डाउन हो जाएगा। That is called lub dub, lub dub, lub dub. तो ये दोनों सिचुएशन को अगर हम समझें तो ये हमारे हार्ट में होने वाले चेंजेस हैं, ये हमारे हार्ट में होने वाले चेंजेस हैं। ये लगातार चलता रहता है, जिससे कि हमारा बीपी चेंज होता रहता है। 120 80, 120 80, 120 80। एक नॉर्मल व्यक्ति का, एक हेल्दी व्यक्ति का, एक अडल्ट व्यक्ति का, एक स्वस्थ व्यक्ति का ब्लड प्रेशर होगा 120 80 mmHg, 120 80 mmHg। mmHg का मतलब क्या है? मिलीमीटर मरकरी, mmHg। कौन सा यंत्र है? स्फेग्मोमैनोमीटर।
स्फेग्मोमैनोमीटर, रक्त दाब मापी। तो ये क्या है? दिल की धड़कन इसी तरीके से काम करती है। यहां क्या लिखा है? डायस्टोल। डायस्टोल का मतलब जब ये खुलेगा तो इसको बोलते हैं विरलन, आवाज आएगी डब, और जिस समय ये दबेगा उस समय आवाज आएगी लब। प्रेशर हो जाएगा नसों में 120, नसों में प्रेशर हो जाएगा 120। देखो एरो कहां आ रहा है? एरो आ रहा है यहां पर। और ये जो पूरा हिस्सा है इसे बोलते हैं अयोर्टा। अयोर्टा का मतलब होता है महाधमनी। अयोर्टा, अयोर्टा का मतलब होता है महाधमनी। तो जिस समय ये ब्लड अयोर्टा में जाएगा तो कौन सी साइड से जाएगा? लेफ्ट साइड से, समझ रहे हैं? और जब इधर से जाएगा, राइट साइड से जाएगा, तो जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में। कहां जाएगा? पल्मोनरी आर्टरी में। समझ रहे हैं या नहीं? Pulmonary artery, this is called pulmonary artery. देखो यहां से भी जा रहा है और यहां से भी जा रहा है। भाई फेफड़े कितने हैं? दो हैं। तो यहां जैसे ही ब्लड बाहर निकलेगा तो वो पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा। कौन सी साइड से? Right side of the heart. भाई दिल राइट और लेफ्ट में बटा किसकी सहायता से है? बीच में एक पट्टी लगी हुई है जिसको हम सेप्टम कहते हैं। सेप्टम जो कि राइट साइड हार्ट का पार्ट अलग रखती है और लेफ्ट साइड वाला पार्ट अलग रखती है। तो जब ये पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा तो कहां जाएगा? फेफड़ों की तरफ जाएगा। और जब ये अयोर्टा में जाएगा तो कहां जाएगा? हमारी बॉडी की तरफ जाएगा। अयोर्टा क्या है? हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी जो आगे चलकर और धमनियों में बट जाती है। समझ रहे हैं? यस। उसके बाद जब ये ब्लड वापस आएगा, एंटर करेगा, तो कहां से आएगा? ये आएगा फेफड़ों की तरफ से, pulmonary vein. Pulmonary vein, pulmonary का मतलब क्या है? फुफ्फुस या फेफड़े वाली शिरा, पल्मोनरी वेन्स। तो ये ब्लड एंटर करेगा, कौन सी साइड में आएगा? लेफ्ट साइड में आएगा। जब वेन से आएगा तो पल्मोनरी वेन से, तो कौन सी साइड में आएगा? लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में आएगा। और जब ये राइट साइड की तरफ आएगा तो कहां से आएगा? वेना कैवा से। That's called vena cava.
It is called vena cava. दो तरह की वेना कैवा होती हैं, एक होती है एंटीरियर। एंटीरियर का मतलब होता है जो हमारे शरीर में नीचे की तरफ से आए उसे कहते हैं एंटीरियर या इंफीरियर, ठीक है। और दूसरा है पोस्टीरियर, जिसे कहते हैं सुपरफिशियल। पोस्टीरियर का मतलब होता है सुपरफिशियल, जो शरीर में नीचे की तरफ से जाए, और एक ऊपर की तरफ से, यानी कि ऊपर की तरफ से आएगा सुपरफिशियल, नीचे की तरफ से आएगा तो इंफीरियर वेना कैवा। तो पूछा जाए सबसे बड़ी शिरा कौन सी है, तो वेना कैवा, और वेना कैवा में भी सबसे बड़ी कौन सी है, इंफीरियर है, जो हमारे पैरों की तरफ से आती है, इंफीरियर वेना कैवा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे हार्ट का डायग्राम, जिसके अंदर हमने आपको डिस्कस कर दिया कि किस तरीके से इसके अंदर चेंजेस आते हैं, किस तरीके से चेंजेस आते हैं। तो जिस समय दिल धड़क रहा होगा तो साउंड क्या क्रिएट होगी, लब डब। क्या साउंड क्रिएट होगी, लब डब। समझ रहे हैं, दैट्स कॉल्ड लब डब। और जिस समय दिल दबी हुई अवस्था में होगा उसको बोला जाएगा सिस्टोल, दैट्स कॉल्ड सिस्टोलिक। और जिस समय खुली हुई अवस्था में होगा उसको बोलेंगे डायस्टोल, विरलन, फिलिंग। जब दिल भर रहा है खून से तो उसको डायस्टोल कह देते हैं। सेक्शन समझ लिए? ऊपर वाला जो ये वाले हिस्से हैं ये क्या है, ये ऊपर वाले हिस्से हैं ये क्या है, ये है एट्रियम। और नीचे वाले हिस्से हैं जिन्हें हम बोलते हैं वेंट्रिकल। वेंट्रिकल का मतलब होता है निलय। तो ये राइट साइड वाला है, ये लेफ्ट साइड वाला है, ये राइट साइड वाला है, ये लेफ्ट साइड वाला है। क्या? Ventricle. This is called ventricle, ventricles या वेंट्रिया, इसे वेंट्रिया भी कहा जाता है, वेंट्रिया। और ऊपर वाले क्या है? एट्रिया या एट्रियम, इनको ऑरिकल भी कह देते हैं। समझ आया या नहीं? यस, समझ आया। तो ये हो गए हमारे हार्ट के इंटरनल स्ट्रक्चर, जैसे कि जब वो फंक्शनेट होता है, जिस समय वो काम कर रहा होता है, तो दो चीजें हमारी कवर हो गई हार्ट में। तो अब हार्ट में और क्या-क्या चीजें जो क्वेश्चनिंग में बनती हैं, जैसे कि जो हार्ट है वो एक विशेष मांसपेशी से बना होता है, जिस मांसपेशी को कहा जाता है कार्डियक मसल। अच्छा एक चीज, कई बार स्टूडेंट क्या बोलते हैं, सर आपने इंग्लिश इंग्लिश में बता दिया, तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसको हिंदी में बोला ही नहीं गया।
क्योंकि वो इंग्लिश वर्ड नहीं है। बायोलॉजी, अब आप इसको बोल दो जीव विज्ञान, तो जीव विज्ञान आप बायोलॉजी को नहीं लाइफ साइंस को बोल रहे हो। बायोलॉजी तो एक ग्रीक वर्ड है। एनिमल स्टडी को आप जंतु विज्ञान कहते हो, animal science. Zoology it is zoology, just like paracetamol is paracetamol. Paracetamol को अगर मैं बोलूं बताओ हिंदी में क्या बोलते, तो पैरासिटामोल तो पैरासिटा है, वो तो उसका केमिकल नेम है, रासायनिक नाम है। Dengue is dengue, malaria is malaria, उसके कोई डिफर नेम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो वास्तविक तौर पर हिंदी या इंग्लिश वाले वर्ड नहीं है। समझ आया या नहीं? यस। तो यहां पर हमने क्या बोला? कार्डियक, कार्डियक मसल से बना है, कार्डी बहुत मजबूत मांसपेशी। स्टडी ऑफ हार्ट क्या कहलाती है? स्टडी ऑफ हार्ट कहलाती है cardiology. Cardiology is the branch of the medicines. Cardiology is the branch of the medicines as well as the part of biology. हृदय की संरचना, हृदय से संबंधित आकार, हृदय से संबंधित बीमारियां, हृदय से संबंधित अध्ययन, ये सब कार्डियोलॉजी में आता है। हार्ट कैसे काम करता है, हार्ट में क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं, हार्ट किस टाइप का होता है, हार्ट की आउटर में सरफेस में स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी कौन सी लेयर चढ़ी हुई है, हार्ट के इंटरनल कोई बीमारी आ जाए, हार्ट से संबंधित ये सारे अध्ययन कार्डियोलॉजी के अंतर्गत आते हैं। कार्डियोलॉजी, हृदय का विज्ञान क्या कहलाता है? आंसर इज कार्डियोलॉजी। समझ आया या नहीं? कार्डियो से याद रखिएगा, जितनी भी एक्सरसाइज कार्डियो एक्सरसाइज होती हैं, जल्दी जल्दी चलना, जंप करना, रस्सी कूदना, दौड़ लगाना, ट्रेडमिल पे चलना, ये सब चीजें कार्डियो एक्सरसाइज में आती हैं। वो रस्सी लेकर इस, इस तरीके से करते हैं कार्डियो एक्सरसाइज, हार्ट से संबंधित। रोज आपको 35 मिनट कम से कम चलना चाहिए, तेज तेज brisk walk, it's good for your heart. जिस तरीके का परिवेश में हम जी रहे हैं, जिस सदी में हम जी रहे हैं, आपको लगातार पिछले 2-4 सालों से सुनने में आ रहा होगा कि बहुत कम उम्र में लोगों को हार्ट अटैक आ रहा है। उसका रीजन है इनएक्टिविटी और हमारी डाइट। कई लोग अपने शरीर को आर्टिफिशियली ज्यादा स्ट्रांग दिखाने के लिए कुछ ऐसी सब्सटीट्यूट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ ऐसे स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी वजह से हार्ट पर इफेक्ट पड़ रहा है।
डायबिटीज। डायबिटीज भी हार्ट को कमजोर बना देती है। तो हम यहां बात कर रहे हैं कार्डियोलॉजी। अच्छा, फिर आता है इसका साइंटिफिक नेम, तो हमने बोल दिया cardiogram. Scientific name of the heart, it is cardiogram. Skin का है एपिडर्मिस। फिर इसकी बीट क्या है? Heart beat. Heart beat, beat का मतलब होता है स्पंदन। तो एक मिनट में दिल धड़क रहा है एक नॉर्मल स्वाभाविक एक व्यक्ति का नियर अबाउट 72 बीपीएम, बीट्स पर मिनट। जो छोटा बच्चा होगा, नवजात बच्चा होगा, जो तुरंत का पैदा हुआ बच्चा है, उसका लगभग 150 तक चला जाता है। आपकी सांस लेने की गति 16 है, एक मिनट में 16 बार आप सांस लेते हैं नॉर्मली, सामान्यतः। एक वयस्क व्यक्ति नॉर्मली 16 बार सांस लेता है, जबकि एक छोटा बच्चा 32 से 35 बार सांस लेता है। शरीर छोटा है, ऑक्सीजन की सप्लाई ब्लड के अंदर है, शरीर के ऑर्गन ज्यादा ऑक्सीजन डिमांड कर रहे हैं, ऑक्सीजन डिमांड के लिए फेफड़े जल्दी काम कर रहे हैं, जल्दी जल्दी चल रहे हैं, ब्लड सर्कुलेशन तेज है, ऐसे में दिल की धड़कन भी तेज है और सांस लेने की गति भी तेज है। ठीक है, तो इसको बोल देंगे इन्फेंट, नवजात बच्चा, उसको क्या बोलते हैं? इन्फेंट कहते हैं। समझ आया? यस। अब क्वेश्चन बोला जाए कि हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं, हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं, तो अभी हमने पढ़ा, डायग्राम से देखा कितने चैम्बर्स होते हैं। एट्रियम्स कितने हैं, तो एट्रियम की संख्या कितनी है? दो, लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम। और वेंट्रिकल्स कितने हैं या वेंट्रिया कितने हैं? वेंट्रिया भी दो, लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल। राइट इस तरफ होता है, अगर आप कहो तो मैं इसको दोबारा से वैसे ही लिख दूं जिस कंडीशन में लिखा है, है ना। बीच में सेप्टम लगा हुआ है, क्या लगा है? सेप्टम। सेप्टम से डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, सेप्टम की वजह से डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, अलग कर देते हैं। जैसे इधर आ जाता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, इधर आ जाता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। अलिंद, अब कई बोलेंगे सर ने इंग्लिश में बताया, अलिंद और निलय।
अलिंद और निलय। ठीक है, समझ आ रहा है? जब ये खुलता है, फिलिंग हो रही है, डायस्टोल, विरलन, दोनों तरफ से एक साथ ब्लड एंटर करता है, दोनों तरफ, और दोनों तरफ से एक साथ निकलता है। इसी को कहते हैं दोहरा रक्त परिसंचरण, डबल। एंटर भी करेगा तो एंटर करेगा तो एट्रियम की सहायता से करेगा, और जब निकलेगा तो वेंट्रिकल की सहायता से निकलेगा। ठीक है, समझ आया? यहां पर समझने की कोशिश करिएगा कि जब ये एंटर करेगा तो दोनों साइड से एक साथ एंटर करेगा, जब निकलेगा तो दोनों में एक साथ बाहर निकलेगा, चाहे वो राइट साइड से निकलता हो या लेफ्ट साइड से। समझ आया? ये आपके ब्लड के सर्कुलेशन में आपका हार्ट इस तरीके से काम करता है। अब यहां पर कुछ वाल्व भी मौजूद हैं। भाई वाल्व नहीं होंगे तो कैसे काम चलेगा? वाल्व तो चाहिए ना। वाल्व कंट्रोल करने का काम करते हैं। वाल्व का क्या काम है? वाल्व को क्या बोलते हैं? वाल्व को बोलते हैं कपाट। वाल्व, वाल्व को बोला जाता है कपाट। जैसे मैं जिस रूम में पढ़ा रहा हूं, इस रूम के अंदर कोई एंट्री ना करे तो मैंने गेट बंद कर लिए हैं, गेट बंद कर लिए तो गेट क्या है? वाल्व है। समझ रहे हैं? आपकी बाइक में चाहे वो ट्यूबलाइज ट्यूबलेस बाइक हो या ट्यूब वाली हो, उसके अंदर हवा भरने के लिए एक नोजल होती है। उस नोजल की सहायता से आप प्रेशर के द्वारा हवा भरते हैं अपनी गाड़ी की ट्यूब में, ट्यूब में हवा भरते हैं। तो जब वो हवा उसमें एंटर करती है तो अंदर कोई ऐसा सिस्टम लगा हुआ है जिस सिस्टम की सहायता से, कोई ऐसा तकनीक लगा हुआ है जिसकी सहायता से हवा उसमें लॉक हो जाती है, और वो तकनीक वाल्व सिस्टम है। एक सिंपल सा वाल्व। कई बार होता है कि कई लोग उसके अंदर हवा भरते हैं और वो उसी जगह से लीक होने लगती है, तो वो मैकेनिक क्या, क्या कहता है? कहता है आपके ट्यूब का वाल्व, नोजल में वाल्व खराब हो गया है, वाल्व खराब हो गया है, फट गया है वाल्व। फुटबॉल में हवा भरते हैं, अगर हवा उसी जगह से निकलने लगे बोलते हैं वाल्व खराब हो गया है इसका।
गैस के सिलेंडर में गैस, उसमें से नोजल में से गैस लीक हो रही है, बोलते वाल्व फेल हो गया है इसका। तो वाल्व का काम क्या होता है? वाल्व का काम होता है उस चीज को कंट्रोल करना, रोकने का काम करता है वाल्व। तो वाल्व होते हैं चार, कुछ नाम अलग-अलग भी हैं इसके, ठीक है। जैसे एक वाल्व है जिसका नाम है ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड त्रिमुख द्वार। तो जब हमारे राइट साइड से ब्लड एंटर करेगा तो ट्राइकस्पिड ओपन हो जाएगा। देखो इसका एक और नाम है, ठीक है, इनको एंट्री वेंट्रिकल वाल्व भी बोला जाता है। मतलब जिस समय ब्लड अंदर आएगा तो बोल देंगे एंट्री वेंट्रिकल वाल्व। ये दोनों वाल्व, इधर वाला भी और इधर वाला भी, इधर वाला वाल्व भी और इधर वाला वाल्व भी, तो क्या बोल दिया? एंट्री वेंट्रिकल वाल्व। मतलब वे-, वेंट्रिकल में आने के लिए एंट्री मिलेगी जब ये वाल्व खुलेंगे। और ये जो ऊपर वाले वाल्व हैं इनको बोल दिया semi lunar valve. Lunar, luna का मतलब क्या होता है? लूना का मतलब होता है चंद्रमा। सेमी लूनर, आधे चाँद जैसे। सेमी लूनर वाल्व कौन से होते हैं बताता हूँ। तो जो ट्राइकस्पिड वाल्व है, इसके साथ यहाँ पर एक और वाल्व है जिसको बोला बाइकस्पिड। ये वो वाल्व हैं जिनके खुलने से ब्लड एंटर करेगा हमारे वेंट्रिकल्स में, वेंट्रिकल्स में एंटर इन द वेंट्रिकल। और वेंट्रिकल में जब ये एंटर करेगा तो इसको क्या बोल दिया गया? इसको बोल दिया गया entry ventricular valve, entry, atrioventricular valve. किसमें एंटर कर रहा है? हमारे हार्ट के वेंट्रिकल्स में, हार्ट के वेंट्रिकल्स में। तो ट्राइकस्पिड से ब्लड अंदर आएगा, बाइकस्पिड से ब्लड अंदर आएगा। तो ये किस साइड में है? लेफ्ट साइड में है। और ये किस साइड में है? ये राइट साइड में है। समझ आया? तो ये क्या हो रहा है? ब्लड अंदर आ रहा है।
कहां से आ रहा है उसकी बात बाद में। ब्लड अंदर आ रहा है, एक साथ अंदर आ रहा है। हार्ट की पोजीशन क्या है? हार्ट की पोजीशन है फिलिंग। हार्ट में क्या हो रही है? हार्ट में हो रही है फिलिंग, भर रहा है। उसको क्या बोल दिया? उसको बोल दिया systole. Oh, that's not systole, it is called diastole. Systole नहीं, डायस्टोल, जब ब्लड एंटर कर रहा है, ठीक है। उसके बाद ब्लड बाहर निकलेगा, बाहर निकलेगा तो सेमिलूनर वाल्व से बाहर जाएगा। सेमिलूनर कौन कौन से हैं? सेमिलूनर वाल्व हैं, एक तो पल्मोनरी, पल्मोनरी, पल्मोनरी से क्या होगा? पल्मोनरी वाल्व से क्या होगा? पल्मोनरी वाल्व से ब्लड बाहर जाएगा, और कहां जाएगा? फेफड़ों की तरफ। तो क्या बोल दिया? पल्मोनरी वाल्व। सर्किट दो होते हैं, सर्किट के बारे में भी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो पल्मोनरी वाल्व, ठीक। उसके बाद इधर लेफ्ट साइड में एक और वाल्व है, उसे बोला आयोर्टिक वाल्व। कौन सा वाल्व है? Aortic, aortic valve. Aortic valve किधर खुलता है? आयोर्टा की तरफ। आयोर्टिक वाल्व किधर खुलता है? आयोर्टा की तरफ। आयोर्टा महाधमनी, आयोर्टिक वाल्व, आयोर्टिक वाल्व। हम उस वाल्व की बात कर रहे हैं जो आयोर्टा की तरफ खुलता है, मतलब हमारे हार्ट से जब ब्लड निकलता है लेफ्ट साइड से तो वो आयोर्टा में ब्लड भेजता है, यानी कि हमारे महाधमनी में ब्लड प्रवेश करता है और आगे चल के वही महाधमनी पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट कराने में हेल्प करती है। कैसे करती है उसको हम डायग्राम से समझेंगे। पहले ये समझना, वाल्व कितने हो गए? चार हो गए। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड एक साथ खुलते हैं और एओर्टिक और पल्मोनरी एक साथ खुलते हैं। जिस समय एओर्टिक खुला हुआ होगा उस समय बाइकस्पिड बंद हो जाएगा, और जिस समय बाइकस्पिड खुला हुआ होगा पल्मोनरी बंद हो जाएगा और ट्राइकस्पिड खुल जाएगा। डायग्राम में दोबारा देखिएगा, इसी को ऐसे ही दिखाया गया है। यहां पर देखिएगा कि ये वाला वाल्व जिस समय खुला हुआ है उसी समय पर ये वाला वाल्व भी खुला हुआ है, ठीक है। ये दोनों वाल्व एक साथ ओपन हो रहे हैं।
और जिस समय ये वाला वाल्व खुला हुआ है उस समय ये वाला वाल्व भी खुला हुआ है, और ये दोनों वाल्व बंद हैं, ये बंद है, ये भी बंद है। तो ये कौन सा है? ये ट्राइकस्पिड है। और ये कौन सा है? ये बाइकस्पिड है। Tricuspid, bicuspid, pulmonary, aortic. ठीक है, क्या समझे? यस, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, इसको मिट्रल भी बोला जाता है। ये कैसा है? एंट्री वेंट्रिकल वाल्व, ब्लड अंदर आता है इससे। Tricuspid, bicuspid, pulmonary, aortic, pulmonary, aortic, blood बाहर जाता है इससे। लेफ्ट साइड से जब ब्लड बाहर जाता है तो वो हमारी बॉडी के विभिन्न ऑर्गन की तरफ जाता है। समझ आया क्या? डायग्राम से समझते हैं। यस, नेक्स्ट देखिएगा, ये पूरे डायग्राम के अंदर यही चीज बताई गई है कि किस तरीके से हार्ट से जब ब्लड निकलता है। देखो इसमें जो रेड कलर दिखा रखा है ये अयोर्टा का दिखा रखा है, अयोर्टा महाधमनी, और महाधमनी आगे चल के बढ़ती चली जाती है, पेट की तरफ जा रही है तो एब्डोनोमिनल, एब्डोनोमिनल, एब्डोनोमिनल का मतलब होता है जो एब्डोमेन की तरफ आए। एब्डोमेन क्या होता है? उदर, इसको पूरे को उदर कहते हैं, एब्डोनोमिनल, एब्डोनोमिनल। ठीक है, अब यहां पर क्या है? ब्रांचियल आर्टरी, ब्रांचियल जैसे आपके हाथों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, नसें बट जाती हैं, अंदर की तरफ हैं ये आर्टरीज, मसल्स के नीचे होती हैं और वेन्स ऊपर होती हैं। ठीक है, उसके बाद है रेनल आर्टरी। रेनल का मतलब होता है किडनी की तरफ जो जा रही है, जो किडनी की तरफ जा रही है रेनल आर्टरी। देखो अलग, इससे एक पाइपलाइन अलग से ले रहा है, लाल वाला हिस्सा देखना, लाल वाला। अब हाथ में देखो अल्नर, अल्नर का मतलब होता है अल्ना की तरफ, अल्ना ये हड्डी है ना, ये नीचे वाली, इसमें दो हड्डियां होती हैं, ऊपर है रेडियस, नीचे है अल्ना। तो अल्ना की तरफ है अल्नर आर्टरी, और जो ऊपर की तरफ होती है उसे बोलते हैं रेडियल आर्टरी। रेडिया या रेडियस इस हड्डी को कहते हैं। नीचे एक हड्डी है इसे अल्ना कहते हैं, ऊपर है रेडियस। दो हड्डियां होती हैं हमारी बाहां में आगे की तरफ। तो ये हो गई रेडियल आर्टरी। समझ पा रहे हैं? कॉमन इलियक आर्टरी, इलियक मतलब इलियम बोन, हमारी ये जो हिस्सा है इसे, जो कमर वाला हिस्सा होता है उसे बोलते हैं इलियम, इलियक आर्टरी।
समझ में आ रहा है? एक्सिलरी, एक्सिलरी ये वाली यहां पर axilla, it is called axilla, axis, axillary, this is called axillary artery. और ये सब आर्टरी किसमें से ब्लड सप्लाई लेती हैं? आयोर्टा में से। आयोर्टा किससे ब्लड सप्लाई लेती है? हार्ट से। हार्ट से कौन सप्लाई लेता है? आयोर्टा। और आयोर्टा क्या करती है? ब्रांचेस में बट जाती है। ये सब आर्टरीज लिखी हुई हैं यहां पर। देखो, external and internal carotid artery ऊपर की तरफ सप्लाई आ रही है हमारे क्रेनियम की तरफ। क्रेनियम का मतलब है कपाल। दिमाग किसमें सुरक्षित होता है? कपाल में। इट इज कॉल्ड कौन सी? External and internal carotid artery. Common, देखो डिस्ट्रीब्यूट हो गई। एक्सटर्नल इंटरनल का मतलब जो अंदर की तरफ जा रही है वो इंटरनल है, जो बाहर से ब्लड की सप्लाई देगी वो इंटर्न वो एक्सटर्नल है। एक्सटर्नल, एक्स्ट्रा, एक्सटर्नल मतलब एग्जिट, इंटरनल मतलब एंट्री अंदर की तरफ। कॉमन कैरोटिड आर्टरी का मतलब है जो ऊपर ब्लड की तरफ सप्लाई देगी। ब्रांचियोसेफियल का मतलब होता है जो ब्रांच में बट रही है आगे चल के। देखो यहां पर एक नस जा रही है ऊपर की तरफ, तो ये सब क्या है? ये आर्टरी है। नीचे की तरफ देख लो, पैर की तरफ जा रही एक्सटर्नल इलियक आर्टरी, यहां इलियम बोन, इलियक हड्डी होती है इसकी वजह से ऐसे ही नीचे तक डिस्ट्रीब्यूट होती चली जाती हैं आर्टरीज। इतना डेप्थ में नहीं जाएंगे, बस इतना समझेंगे कि हमारी जो आयोर्टा होती है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है डिफरेंट आर्टरीज में। आयोर्टा मतलब महाधमनी, आर्टरीज का मतलब धमनी, और धमनी आगे चल के और डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं आर्टियोल्स में, धमनिकाएं, और धमनिकाएं आगे चल के फिर कैपिलरीज बन जाती हैं, उस पर भी चर्चा करेंगे। अब इधर देखें, इस तरफ सब वेन्स दिखा रखे हैं। किसी के इंजेक्शन यहां पर लगाए जाते हैं, यहां कई बार आपने एक मूवी देखी होगी जिसमें इस तरीके से ऐसे करके और यहां पे पकड़ के और ऐसे घुमा दिया और वो व्यक्ति बेहोश हो गया। वो किसकी वजह से हुआ? जगलर वेन की वजह से। जगलर वेन सप्लाई रुक जाएगी, हार्ट की तरफ नहीं जाएगी, झटके से दिमाग, दिमाग के अंदर ज्यादा कंटेंट कलेक्ट हो गया ब्लड का, और ये अगर दबा दी गई या ये खींच दी गई तो भी मौत हो सकती है। जगलर वेन, ठीक है। तो वेन किस, वेन की जो सप्लाई है, मतलब वेन का मतलब क्या होता है? वेन का मतलब होता है शिरा। वो किससे जुड़ी हुई होती है? वो जुड़ी होती है वेना कावा से। दैट्स कॉल्ड वेना कैवा, महाशिरा। अयोर्टा क्या है? महाधमनी। अयोर्टा से क्या जुड़ती हैं? धमनियां।
आर्टरीज। और वेन्स किससे जुड़ती हैं? वेना कावा से। और वो क्या करती हैं? शरीर के जितने भी अंग हैं वो अपने ब्लड की वापस सप्लाई भेजेगा वेना कैवा के द्वारा। भाई ब्लड लेगा किससे? आर्टरीज के द्वारा, और भेजेगा किससे? वेन्स के द्वारा। कौन? शरीर के सभी अंग, हृदय नहीं। हृदय तो आर्टरीज के अंदर ब्लड देता है, आयोर्टा में ब्लड देता है, और लेता किससे है? वेन, वेना कैवा से। वेरी गुड, वेना कैवा से। यस, ये देखिए ब्लड वेसल्स को समझाया है इसके अंदर। हार्ट, हार्ट ब्लड की सप्लाई किसको देता है? आयोर्टा को, और वो सप्लाई आर्टरीज में जाती है। आर्टरीज को हिंदी में कहते हैं धमनियां, आर्टरीज को कहते हैं धमनियां। और धमनियां आगे चल के किसमें बट जाती हैं? आर्टियोल्स। आर्ट्रियोल्स, आर्ट्रियोल्स का मतलब क्या होता है? धमनिकाएं। आर्ट्रियोल्स का मतलब होता है धमनिकाएं, डिस्ट्रीब्यूशन है ना। आयोर्टा इतनी मोटी थी, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट हुई, आर्टरीज बन गई, उसके बाद और डिस्ट्रीब्यूशन हुआ और छोटी छोटी नसें बन गई। This is called arterioles, branches. समझ आया या नहीं? यस, आर्टियोल्स। और फिर ये आगे चल के किसमें क्या बन जाती हैं? कैपिलरीज। कैपिलरीज का मतलब होता है केशिकाएं। आपके शरीर के जितने भी अंग होते हैं, आपके शरीर के जितने भी अंग होते हैं, उनके अंदर बहुत पतली पतली नसें फैली रहती हैं, इनको कैपिलरीज कहा जाता है, जिनका काम एक्सचेंज कराने का होता है, जिनका काम एक्सचेंज कराने का होता है। क्या एक्सचेंज कराती हैं भैया? न्यूट्रिशन गया तो न्यूट्रिशन एक्सचेंज कराएंगी, जो आवश्यक चीजें हैं वो रिसीव हो जाएंगी, और जो अवांछनीय है वो उसमें से वापस डाल दी जाएंगी, जो नहीं चाहिए वो वापस हो जाएंगी। सुनना, आपने पानी पिया, अब पानी आपके ब्लड में कैसे आएगा? पानी आपके ब्लड में कैसे आएगा? आपने पानी पिया, आपके पेट में गया, पेट से तो ब्लड में नहीं आ सकता, वो जाएगा छोटी आंत में, इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और जब स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा तो वहां मौजूद होंगी विलीज, रसा अंकुर, डाइजेशन सिस्टम में पड़ेंगे, और उनके अंदर फैली रहती हैं कैपिलरी, उनके अंदर फैली रहती हैं कैपिलरी, और वहां से ब्लड के अंदर पानी चला जाएगा, न्यूट्रिशन चला जाएगा, दवाइयां चली जाएंगी। जो भी चीज आप कंज्यूम करेंगे अगर वो आपके रक्त में जानी है तो कैपिलरीज के थ्रू जाएगी।
आपने सांस लिया, आपके फेफड़ों में हवा गई, हवा जाने के बाद उसमें से ऑक्सीजन आपके ब्लड में कैसे जाएगी? क्योंकि आपके फेफड़ों में भी फैली हुई हैं कैपिलरी, आपकी किडनी में भी है कैपिलरी। कैपिलरी क्या होती हैं? गुच्छे होते हैं। और फिर आगे चल के ये जुड़ जाते हैं वेन्योल से। एक तरीके से मान के चलेंगे वेन्योल्स का मतलब है शिरिकाएं। जैसे कि आपके हाथों में बहुत पतली पतली नसें होती हैं, हर नस के अंदर इंजेक्शन नहीं लगाया जाता, डॉक्टर ध्यान से इस तरीके से करता है, एक नस फूल जाती है और वो जो नस फूलती है वो वेन है, और जो उसमें उसके अंदर ब्लड को देने का काम करती हैं। बिल्कुल ऐसे मानना बहुत छोटी छोटी नदियां हैं, बहुत छोटी छोटी नदियां हैं, वो जाकर एक बड़ी नदी से जुड़ जाती है। बस वही चीज है कि कैपिलरी बहुत एक्सचेंज कर रही है, बहुत गुच्छा जैसा है, वो वेन्यूल से जुड़ा हुआ है, वेन्स में गया, वेन से गया वेना कावा में। वेना कावा भी एक वेन ही होती है, इसलिए यहां अलग से लिखा नहीं है, और वो जुड़ जाता है हार्ट से। इसी को क्या कहा जाता है? Close circuit. Close circuit, it is called close circuit, बंद परिपथ। कॉकरोच की गर्दन काट दो, कॉकरोच फिर भी जिंदा रहेगा कम से कम तीन हफ्ते तक। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्लोज सर्किट सिस्टम नहीं है, ओपन सर्किट है। समझ आ रहा है या नहीं? यस, समझ आ रहा है या नहीं? यहां पर हमने देखा ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, ठीक है, किस तरीके से हमारा blood circulation system working mode में काम करता है। It is called blood vessels. Blood vessels का मतलब क्या होता है? ब्लड वेसल्स का मतलब है वाहिनियां, रक्त की वाहिनियां, रक्त जिनमें चलता है। तो हार्ट से आर्टरी, आर्टरी से आर्टियोल्स, आर्टियोल से कैपिलरी, और देख लो ये सब इस तरीके से फंक्शनेट होते हैं। ये जो आपको गुच्छा जैसा दिखाई दे रहा है ना, यही है कैपिलरी, इट इज कैपिलरीज, ये गुच्छे जैसे। और ये किसमें है? ये हर मसल्स में हो सकते हैं, हर मसल्स में हो सकते हैं। देखो आर्टियोल्स, आर्टियोल्स के बाद कैपिलरीज के गुच्छे और बारीक बारीक और बट जाते हैं, और आगे चल के ये जुड़ जाते हैं किससे? वेन्यूल से या वेन्स से। देखो वेन्स कितनी बड़ी है, वेन, और ये, ये क्या है? ये आर्टरी। आर्टरीज ऐसे बटती है, ब्रांचेस में बटती है। जाल फैला पड़ा है साठ हजार माइल्स का, छियानवे हजार किलोमीटर का जाल फैला पड़ा है पूरे शरीर के अंदर नसों का। छियानवे हजार किलोमीटर एक अडल्ट व्यक्ति के अंदर, सिक्सटी थाउजेंड माइल्स। और पूरी बॉडी के अंदर रक्त की सप्लाई इसी जाल से होती है।
समझ आया? यस। नेक्स्ट देखिएगा, अब आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज में डिफरेंस क्या होते हैं, ये आएगा इंग्लिश में, समझा दूंगा हिंदी में। <coughs> यस, आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज में क्या डिफरेंस है। सबसे पहले देखते हैं आर्टरीज। आर्टरीज को देखते हैं। इलास्टिक मस्कुलर वॉल, यानी कि ये कैसी हैं, लचीली होती हैं और उनकी जो दीवारें होती हैं वो मस्कुलर्स होती हैं, मांसपेशियों से बनी हुई हैं, muscular wall. Keep blood under pressure, keep blood under pressure मतलब ये रक्त के ऊपर प्रेशर बनाकर रखती हैं, रक्त के ऊपर प्रेशर बनाकर रखती हैं। एग्जाम्पल के तौर में अगर आपके हार्ट के द्वारा ज्यादा तेज सप्लाई की जा रही है तो ये फैल सकती हैं, इलास्टिसिटी है इसके अंदर। Nerve signals can make arteries constrict और डायलेट। जो हमारा ब्रेन का फंक्शन है, नर्व्स के फंक्शन है, वो इसको कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है और फैला भी सकता है, संकुचित भी कर सकता है और फैला भी सकता है, ठीक है। नर्व सिग्नल, नर्व सिग्नल मतलब तंत्रिका का जो सिग्नल होता है वो इसी पर काम करता है। तो जब आपका बीपी लिया जाता है तो बीपी लेने पर जिस समय ब्लड प्रेशर लिया जाता है मशीन के अंदर, तो 120/80 का जो रीडिंग आता है वो इसी पर है, वो इसी के अनुसार आता है। और कई ऐसी मेडिसिन्स होती हैं जो रिलैक्स कर देती हैं, बोलते हैं बीपी बढ़ रहा है, मेडिसिन दे दी, ब्रेन फंक्शन से वो कंट्रोल हो जाएगा, नर्व सिग्नल से कंट्रोल हो जाएगा। वेन्स देखिएगा, थिनर पतली होती हैं, लेस इलास्टिक रिजिड ज्यादा होती हैं, लेस मसल्स, मसल्स कम होते हैं उसमें, देन आर्टिकल्स, आर्टरीज, आर्टरीज के मुकाबले, धमनियों के मुकाबले। लोअर प्रेशर देन आर्टरीज, इनमें प्रेशर कम होता है। क्यों? क्योंकि इससे तो रक्त वापस जा रहा होता है हार्ट में। हार्ट जहां सप्लाई भेज रहा है, हार्ट जहां धक्का लगा रहा है, जहां पर उसके अंदर संकुचन हो रहा है, जहां पर उसके अंदर सिस्टोलिक हो रहा है, जहां उसका पंपिंग हो रहा है, वो तो आर्टरीज थी, यहां से तो सप्लाई वापस जा रही है। Valves and gravity aid flow back to the heart. Valve की, valves and gravity aids flow back to the heart. इसके अंदर क्या होता है, वेन्स की सहायता से हमारे हार्ट में ब्लड वापस जाता है, हमारे हार्ट की तरफ जाता है, हार्ट की तरफ ब्लड जाता है। किसकी सहायता से? वेन्स की सहायता से। कैपिलरीज क्या है? सेल, वन सेल थिक, एक सेल जैसी पतली एक्सचेंज करा सकती हैं। बिल्कुल ऐसे मान लीजिए जैसे कि आपने क्या किया, एक टिश्यू पेपर ले लिया, टिश्यू पेपर के एक हिस्से पर आपने थोड़ा सा पानी डाला, आप देखेंगे दूसरी सतह पर पानी पहुंच गया।
एक प्लास्टिक ले ली, उस पर पानी डाला, दूसरी सतह पर पानी नहीं पहुंचा क्योंकि वहां एक्सचेंज नहीं होगा, वहां से वो आगे नहीं बढ़ाएगा, उस लेयर से पार नहीं हो सकता। ये एक सेल थिक होती है। Where transfer of gases and nutrition take place, यहां पर गैसों का और न्यूट्रिशन का आदान प्रदान होता है। समझ आ गया, क्लियर हो गया। हमने ब्लड के बारे में पढ़ा, सॉरी ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ा और हार्ट के बारे में पढ़ा। ब्लड प्रेशर 120/80 mmHg, एक बार उसको भी देख लेते हैं। ये सब चीजों की वजह से हमारा जो ब्लड प्रेशर है, जब ब्लड प्रेशर की बात करते हैं तो ब्लड प्रेशर के लिए एक यंत्र आता है, उसको पता करने के लिए, उसको क्या बोलते हैं, स्फैग्मो मैनोमीटर, स्फैग्मोमैनोमीटर। इसको क्या बोलते हैं, रक्त दाब मापी, रक्त दाब मापी। जिस समय दिल दबा, सिस्टोल, इट इज कॉल्ड 120, और जब खुला तो 80, क्या एम एम एच जी, 120 80 एम एम एच जी। एक चीज और समझते हैं, दो चीजों को ध्यान में रखिएगा, टेक्निकल टर्म्स हैं। एक है हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन, और दूसरा होता है हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन, हाइपरटेंशन अत्यधिक तनाव, और ये दिमाग की बात नहीं हो रही, ये हमारी नसों के अंदर हो रही है। हमारी आर्टरीज में, सुनना, हमारी आर्टरीज में, हमारी आर्टरीज में जब रक्त को चलने के लिए जगह कम मिले, ये अंदर से कैसी हो गई, सख्त हो गई। कुछ भी कारण हो सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो, स्मोक करने की वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो अंदर खून की सप्लाई, अंदर जो खून चलेगा उसको चलने के लिए रास्ता कम मिलेगा, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो जाएगा, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो जाएगा। और जब नसों में दबाव कम हो जाए किसी के कारण, एक तो दबाव इसके अंदर बढ़ गया, प्रेशराइज बहुत ज्यादा हो गया, तो हाइपरटेंशन हो गया, और दिल धीरे धड़कने लग जाए तो हाइपोटेंशन हो गया, तो उसको बोला गया हाइपोटेंशन, बीपी लो चला जाएगा। और दोनों ही स्थिति डेंजरस हैं। अगर किसी को ज्यादा समय तक हाइपोटेंशन रहे तो ऐसे में उसके दिमाग तक ब्लड की सप्लाई धीमी होने की वजह से उसके ब्रेन का फंक्शन काम करना कम हो जाता है, शरीर के विभिन्न अंगों तक रक्त की सप्लाई का प्रेशर कम होने की वजह से उसके ऑर्गन्स डैमेज हो सकते हैं। क्लोज सर्किट समझ आया? अब एक चीज यहां पर और रह जाती है जिसको हमने बोला कि दो सर्किट पाए जाते हैं। कैसे सर्किट पाए जाते हैं? देखो भाई, हार्ट जो है वो पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई करता है और बॉडी से रिसीव भी करता है। तो जब ये करता है तो आर्टरीज की सहायता से ब्लड बाहर निकालता है और जब ये लेता है तो वेन्स की सहायता से ब्लड वापस लेता है। इसी को क्या कह देते हैं? सर्किट। और ये कैसा सर्किट है? क्लोज सर्किट है, क्लोज सर्किट। अब इस सर्किट को समझने के लिए कि दो टाइप के सर्किट कौन से होते हैं, हमें ये समझना पड़ेगा कि हार्ट में जो सप्लाई आती है, एक तो लंग्स की तरफ से आती है, लंग्स की तरफ से, तो लंग्स से हार्ट की तरफ आई और हमारे शरीर की तरफ सप्लाई पहुंची। तो कैसे होगा? लंग्स से जब हार्ट की तरफ आएगी तो हार्ट उसे बॉडी की तरफ भेज देगा, और बॉडी से जब हार्ट की तरफ आएगी तो हार्ट से लंग्स की तरफ जाएगी। इसी को बोल देते हैं डबल सर्कुलेशन सिस्टम। हार्ट में इधर से भी ब्लड आया, इधर से भी ब्लड आया, इधर से जब एंटर किया तो किससे किया? बाइकस्पिड। और इधर से एंटर किया तो किससे किया? ट्राइकस्पिड। जब निकला इधर से तो किधर से निकला? पल्मोनरी। और ये ऊपर क्या है? लंग्स। इसी को पल्मोनरी सिस्टम भी कहते हैं। कभी आपको अगर पल्मोनरी की अभी कभी आप डिपार्टमेंट में जाएं, किसी बड़े अस्पताल में जाएं और बोलें मेरे को पल्मोनरी डिपार्टमेंट में जाना है, तो वो बोलेगा फेफड़ों वाला डिपार्टमेंट। पल्मोनरी का मतलब क्या है? फेफड़ों वाला department. Pulmonology study is the study of lungs. तो ये ऊपर वाला जो सर्किट है, यस, ये वाला जो सर्किट है, इसको बोला जाता है पल्मोनरी सर्किट। इसको कहते हैं पल्मोनरी सर्किट। और जो ये नीचे वाला सर्किट है इसे बोलते हैं systemic circuit. It is called systemic circuit. समझ आया क्या? ऊपर पल्मोनरी सर्किट, नीचे सिस्टेमिक, और ये दो सर्किट हो गए। पल्मोनरी मतलब फेफड़े वाला, इसको बोलते हैं फुफ्फुस। फुफ्फुस मत समझना, फुफ्फुस, फुफ्फुस, दैट्स कॉल्ड फेफड़े। शरीर के सारे अंग, ब्लड सप्लाई जब भी ली जाएगी तो इस साइड में कैसा ब्लड होगा? ऑक्सीजन युक्त। और इस तरफ कैसा ब्लड होगा? कार्बन डाई युक्त। इसको क्या बोल देंगे? छोटी क्लास में इसी को प्योर बोल देते हैं, इसको इंप्योर बोल देते हैं, जबकि प्योर इंप्योर का संबंध फेफड़ों से या रक्त से नहीं है। प्योरिटी इंप्योरिटी किसी और चीज पर निर्भर करती है। इसे बोल देते हैं ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनरेटेड या ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और इसको कह देते हैं डीऑक्सीजनरेटेड। समझ आया? जहां ऑक्सीजन है वो ऑक्सीकृत, जहां नहीं है वो डीऑक्सीकृत। हार्ट समझ आया? ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम में क्लोज सर्किट समझ आया? हमारे शरीर के अंदर ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम कैसे काम करता है समझ आया? डायग्रामेटिक फॉर्म से समझ आया? अब जो नेक्स्ट टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है ह्यूमन ब्लड और ब्लड ग्रुप। ह्यूमन ब्लड और ब्लड ग्रुप, उसके लिए आप नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, उसमें आपको ये चीजें समझ आएंगी। थैंक यू वेरी मच, मिलेंगे अगले लेक्चर में। जय हिंद।